आज हम इंस्टेंट कॉर्न ढोकला बनाएंगे, बहुत ही अच्छा और सॉफ्ट बनेगा। मैं आपको दिखाती हूँ, तो आप देख सकते हो एकदम सॉफ्ट ऐसा हमारे ढोकले बने हैं। तो कॉर्न ढोकला बनाना है और आपको 10 मिनट में बनाना है। ये पूरी रेसिपी आप मेरी देखना ताकि पूरी ट्रिक के साथ मैं बताऊंगी। आप देख सकते हो लुक बहुत अच्छा है, खाने में इतना ही टेस्टी बनेगा। Yummycook में आपका स्वागत है, मैं हूँ छाया। वीडियो स्टार्ट करते हैं, पूरा एंड तक देखना। यहाँ पे मैंने पहले कॉर्न ले लिया है, तो मैंने एक कप कॉर्न ले लिया है। उसके बाद इसके अंदर मैं मिर्ची और अदरक डाल दूंगी, तो साथ में ही मैं डाल दूंगी, आपको अलग से डालना है तो अलग से भी डाल सकते हो। इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको पीस के रख दिया है, आप देख सकते हो एकदम बढ़िया से मैंने पीस लिया है। उसके बाद एक बाउल ले लेंगे, उसके अंदर पहले जो हमने कॉर्न और अदरक और मिर्ची को पेस्ट बनाई थी वो डाल देंगे। तो सारा कॉर्न हम निकाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे एक कप मैं सूजी ले लूँगी, उसके साथ वन फोर्थ कप हम बेसन ले लेंगे, उसके साथ मैं एक कप दही ले लूँगी। इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो पहले मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। इसमें पानी बहुत ही कम लगेगा क्योंकि दही के साथ ही ये अच्छे से बैटर बन जाएगा। तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो आप देख सकते हो एकदम बढ़िया से ये मिक्स हो गया है। इसको थोड़ी देर के लिए हम घुमाएंगे ताकि ये अच्छे से फ्लफ़ी हो जाएगा। इसके बाद इसके अंदर हम नमक टेस्ट के हिसाब से डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। उसके बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। तो ऑयल डालेंगे तो ये सॉफ्ट बनेगा और खाने में आपको अच्छा लगेगा। तो मैंने थोड़ा सा दही वाला जो कटोरी है उसमें पानी डाला था, वो इसके अंदर ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से वापस मिक्स कर देंगे क्योंकि सूजी पानी एब्जॉर्ब हो जाएगा, तो हमको थोड़ा सा पानी डाल देना है। उसके बाद इसको वापस हम फेंटेंगे। तो ऐसे ही बैटर को रेडी कर देंगे। इसको हम पाँच मिनट तक घुमाएंगे ताकि एकदम बढ़िया से ये रेडी हो जाएगा। मैंने थोड़ा सा जो पानी बचा था वो भी इसके अंदर डाल दूंगी ताकि सूजी एकदम पानी एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो ये बैटर अपना जैसे चाहिए वैसे ही कंसिस्टेंसी में मिल जाएगा। तो ये मैंने घुमा दिया है। इसके बाद इसको हम ढक के रख देंगे। तो यहाँ पे मैं दस मिनट तक छोड़ दूँगी। इसके बाद जो थाली में हम ढोकला रखने वाले हो उसको ऑयल से ग्रीस कर देंगे और हम ढोकलिया इसको गर्म करने के लिए रख देंगे कुकर को। तो ये दस मिनट हो गई है। अभी इसको खोल के मैं दिखाऊंगी आपको। तो वे बैटर एकदम बढ़िया से रेडी हो गया है। अभी इसमें हम घुमा देंगे। तो यहाँ पे मैं चम्मच की मदद से घुमा दूंगी और उसके बाद हम इसके अंदर आधी स्पून इनो डाल देंगे। उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा पानी में डालूंगी ताकि एकदम बढ़िया से बैटर रेडी हो जाएगा और एकदम फ्लफ़ी फ्लफ़ी हो जाएगा। तो इसको हल्के हाथ से हम घुमा देंगे।
इसमें मैं हल्दी लास्ट में डालूँगी। तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी हल्दी भी ऐड करूँगी ताकि कॉर्न ढोकला बना रहे तो थोड़ा सा येलो जैसा बनेगा तो बहुत ही अच्छा लुक में लगेगा। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना है तो नहीं डालोगे तो भी चलेगा, लेकिन ना डालोगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा टेस्ट में। तो मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है और इसको वापस हम मिक्स कर देंगे। तो वैसे ही हम इसका बैटर रेडी कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी चैनल पे नए हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी। और मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कमेंट करना और फ्रेंड के साथ शेयर करना नहीं भूलना। अभी हमने जो ग्रीस करके थाली रखी थी उसके अंदर बैटर डाल देंगे। तो पतला करना है तो आप कम डालना, अगर मोटा करना है तो आप ज़्यादा बैटर डालना। ऊपर से हम थोड़ा सा लाल मिर्ची डाल देंगे, थोड़ा सा मरी पाउडर डाल देंगे और थोड़ी सी हम हरी धनिया डाल देंगे ताकि एकदम बढ़िया से लुक तो आएगा, खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। इसके बाद इसको हम स्टीम करने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने स्टीमर गर्म करने के लिए रख दिया था पहले से। उसके अंदर हम थाली डाल देंगे और इसको हम 10 मिनट तक पकाने के लिए छोड़ देंगे। तो इसको ढक के मैं छोड़ दूँगी। उसके बाद ये 10 मिनट हो गई है, हम खोल के देखेंगे तो आप देख सकते हो कलर बहुत ही अच्छे से पकड़ा है। वैसे ही हम चप्पू डाल के देखेंगे तो एकदम बढ़िया से ये पक गया है। इसको हम नीचे उतार देंगे। उसके बाद इसके ऊपर हम सिंग तेल डाल देंगे। तो यहाँ पे सिंग तेल डालोगे तो बहुत ही अच्छा टेस्टी लगता है। तो मैंने सिंग तेल डाल दिया है। उसके बाद इसका हम कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे आपको बड़ा छोटा जैसे भी कटिंग करना है वैसे आप कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे स्क्वायर वाला कटिंग कर दिया है। तो वैसे ही सारा हम रेडी कर देंगे। फ्रेंड्स, ब्रेकफास्ट में अगर ये बनाना है तो आप पंद्रह मिनट में अगर आपने प्रिपरेशन करके रखा तो ये पंद्रह मिनट में आपके ढोकले बन के रेडी हो जाएंगे। और कॉर्न ढोकले बहुत ही अच्छा और टेस्टी लगता है, आप ज़रूर से एक बार ट्राई करना। तो ये कॉर्न ढोकले एकदम बढ़िया से रेडी हो गया है। अभी मैं आपको निकाल के दिखाऊंगी तो ये आराम से निकल जाता है और एकदम सॉफ्ट वाला ऐसा ढोकला बन के रेडी हो गया है। मेरे यहाँ पतला ही बनाती हूँ मैं, क्योंकि हमारे घर पे मोटा वाला अच्छा नहीं लगता है। तो वैसे ही मैं सारा निकाल दूँगी। तो यहाँ पे कॉर्न ढोकला एकदम सॉफ्ट और अच्छा वाला बन के रेडी हो गया है। इसके साथ मैंने धनिया की चटनी और लहसुन की चटनी सर्व कर दी है। तो एकदम बढ़िया और टेस्टी ऐसे हमारे ढोकले रेडी हो गए हैं। Thank you for watching. Bye bye, take care.